हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Spirit Science Classes में। आज ये हमारा फोर्थ लेक्चर है conservation of plant and animal chapter का। फर्स्ट लेक्चर में हमने जाना था कि डिफॉरेस्टेशन क्या होते हैं, डिफॉरेस्टेशन के क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं और ये प्लांट और एनिमल को किस तरीके से हम कंजर्व कर सकते हैं, और जहां पे प्लांट, एनिमल और ये जो बायोडाइवर्सिटी होती है उनको कंजर्व किया जाता है, उन प्लेसेस के बारे में हमने जाना था। सेकंड लेक्चर में हमने ये जाना था कि बायोस्फीयर रिजर्व क्या होते हैं, वो किस तरीके से जो बायोडाइवर्सिटी है उसको कंजर्व करते हैं। थर्ड लेक्चर में हमने ये जाना था कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या होती है, कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में हम किस तरीके से एनिमल्स को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन देते हैं, जो फ्लोरा फोना होते हैं उसके बारे में हमने जाना था, और एंडेमिक स्पीसीज क्या होती है उनके भी बारे में जाना था, और फ्लोरा फोना और एंडेमिक स्पीसीज के बीच में जो थोड़ा सा डिफरेंट होता है उसके बारे में भी हमने बहुत अच्छे से जाना था। अगर आपने ये थ्री लेक्चर नहीं देखे हैं तो Spirit Science Classes जो चैनल है वहां पे उसके प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे ये जो वीडियोस है वो सीक्वेंस में दिए हुए हैं, एंटायर चैप्टर की प्लेलिस्ट दी हुई है कि जैसे जैसे सीक्वेंस में जो, अ, चैप्टर्स हैं आपके वहां पे वो प्लेलिस्ट में अच्छे से दिए हुए हैं, वहां पे जाइए, अच्छे से देखिए, नोट्स बनाइए, रिवाइज करिए और हमारे साथ बने रहिए Spirit Science Classes में। तो ये जो फोर्थ लेक्चर है उसमें हम National Park के बारे में जानेंगे कि ये National Park क्या होता है। The National Park protect plant and animals, कि ये जो National Park है वो प्लांट और एनिमल को प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। ये सातपुड़ा National Park जो है वो इंडिया का फर्स्ट रिजर्व फॉरेस्ट है और अभी के टाइम में मोर देन 100 nationalparks प्रेजेंट है इंडिया में। तो जब ये पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व की इन्वेस्टिगेशन की गई अच्छे से, तो वहां पे अप्रॉक्सीमेटली 55 रॉक शेल्टर मिले। इस तरीके के रॉक के शेल्टर मिले जहां पे जो ट्राइबल पीपल है वो लीव करते हैं। तो इस तरीके के कुछ, अ, रॉक शेल्टर मिले और वहां पे इस तरीके की कुछ पेंटिंग्स मिली, वो वहां पे ड्रॉ की गई होगी ट्राइबल पीपल के, अ, द्वारा। तो ये जो, अ, रॉक पेंटिंग्स मिली और ये रॉक पेंटिंग्स में एनिमल और मैन की जो फाइटिंग है उसकी पेंटिंग्स मिली, हंटिंग की पेंटिंग्स मिली, डांसिंग की पेंटिंग्स मिली, प्लेइंग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की पेंटिंग्स मिली। ये सब एविडेंस के बेस पे हम ये कह सकते हैं कि ये जो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है वहां पे many tribal still live in this area.
कि अभी भी ट्राइबल पीपल जो है वो यहाँ पे हो गए, यहाँ पे वो प्रेजेंट है। तो बेटा हम, हमने देखा था कि जो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व था वहाँ पे जो बायोडाइवर्सिटी होती है उनको हम कंजर्व करके रखते हैं, उनको हम प्रोटेक्शन देते हैं। तो ये जो ट्राइबल पीपल है वो भी बायोडाइवर्सिटी का एक पार्ट है, इसीलिए ये एंटायर बायोडाइवर्सिटी को ये पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व जो है उसको हम प्रोटेक्शन देते हैं और वहाँ पे ये National Park है वो प्रेजेंट है। इस तरीके की जो रॉक शेल्टर होते हैं वो वहाँ पे पाए जाते हैं। जैसे कि हम सबको पता है कि जो टाइगर है वो थ्रेटन एनिमल है, वो endangered एनिमल है कि उनकी जो संख्या है वो दिन ब दिन घटती जा रही है due to illegal human activities, की उनकी जो पोचिंग, उनकी किलिंग, हंटिंग, ये सब चीज़ों की वजह से टाइगर की जो, अ, कंडीशन है वो बहुत ख़राब है और उनकी जो संख्या है वो दिन ब दिन घटती जा रही है। पर ये जो सातपुरा टाइगर रिजर्व है उसकी वजह से, एनिमल को प्रोटेक्शन देने की वजह से सातपुरा टाइगर रिजर्व में ये जो पॉपुलेशन ऑफ टाइगर है वो इंक्रीज हुई है। Once upon a time animal like lion, elephant, wild buffalo and barasingha, तो these animals were there in this, uh, Satpura tiger reserve, कि यहाँ पे ये और भी एनिमल देखने को मिलते थे। पर कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो इंडेंजर्ड होते हैं। अगर ये वर्ड को हम डिवाइड करते हैं तो हमें इस टाइप के, अ, वर्ड मिलते हैं, इंडेंजर्ड। इससे मतलब है कि ऐसे एनिमल की जो डेंजर में है, कि जिनकी जो संख्या है वो दिन ब दिन घटती जा रही है, तो animal whose number are diminishing to a level that they might face extinction are known as the endangered animal. की ऐसे एनिमल की जिनकी संख्या है वो दिन ब दिन घटती जा रही है और उनके ऊपर एक थ्रेट है कि उनकी जो, उनका जो एग्जिस्टेंस है वो खतरे में है, तो ऐसे जो एनिमल होते हैं उनको हम endangered एनिमल कहते हैं, जिनमें वाइल्ड बफेलो, बारासिंगा और भी, अ, कुछ जो एनिमल है वो यहाँ पे इंडेंजर्ड है। तो ये जो एनिमल है वो इस डेंजर में किस तरीके से आए, क्योंकि हम जो ह्यूमन बीइंग्स थे उन्होंने डिस्ट्रक्शन किया कि वो जहाँ पे रह रहे थे वो जो एटमॉस्फेयर था उसको हमने डिस्टर्ब करना शुरू किया, तो ये डिस्टर्बेंस की वजह से ये जो नेचुरल हैबिटेट्स था उनमें डिस्टर्बेंस हुआ।
ये जो ह्यूमंस थे उन्होंने अपने निजी स्वार्थ के लिए, अपने सेल्फिश मोटिव के लिए वो जहाँ पे रह रहे थे, ऐसा जो नेचुरल हैबिटेट था उसको डिस्टर्ब करना शुरू किया। तो हमने वहाँ पे ग्रेजिंग की, पोचिंग की, एनिमल की हंटिंग की, वहाँ पे जो एनिमल होते हैं उनको कैप्चर किया हमारे सेल्फिश मोटिव के लिए। ये जो वुड होते हैं उसको हमने कलेक्ट किया, जो ट्रीज थी उनका हमने डिफॉरेस्टेशन किया वुड के लिए, ताकि जो वुड है उसको हम अपने स्वार्थ के लिए यूज़ कर पाए। जो मेडिसिनल प्लांट होते हैं उनके लिए भी हमने ये जो है वो नेचुरल हैबिटेट्स को डिस्ट्रॉय करना शुरू किया। और इन सारी इनह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से जो एनिमल है वो इंडेंजर्ड हुए। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि ये जो बिग एनिमल्स है, जैसे कि हमने देखा टाइगर है, बफेलो है, जो वाइल्ड बफेलो है, ठीक है, वाइल्ड बफेलो, ये जो बारहसिंगा है, ये तो बहुत बड़े-बड़े एनिमल्स है। तो क्या छोटे एनिमल्स जो होते हैं क्या वो भी डेंजर में है? तो हाँ बेटा, ये जो छोटे एनिमल्स होते हैं वो बहुत डेंजर में है, बहुत डेंजर में है। और ये जो छोटे एनिमल है उनमें snake, frog, lizard, bats and owl, ये जो एनिमल है उनकी जो पॉपुलेशन है वो दिन ब दिन घटती जा रही है। और this is very dangerous thing for the human beings, क्योंकि these small animals are also part of our ecosystem and these are very important for the ecosystem, for the balancing of the ecosystem. तो ये जो छोटे एनिमल है वो भी एक फूड चेन का एक पार्ट है। अगर हम इनको डिस्टर्ब करेंगे तो इनसे हमारी भी लाइफ थ्रेटन होती है। अब मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। 1958 में ये जो चाइना कंट्री है वहाँ पे उसके जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने लोगों को ये कहा कि ये जो स्पीसीज है मॉस्किटो, हाउस फ्लाइज, स्पैरो और रैट, तो ये जो स्पीसीज है वो हमें बहुत हार्म करती है, क्योंकि ये जो मॉस्किटो है उनकी वजह से डेंग-, डेंगू मलेरिया होता है, ये हाउस फ्लाइज की वजह से जो है वो डायरिया जैसे जो डिसीजेज होते हैं वो होते हैं, ये जो रैट होते हैं उनकी वजह से प्लेग होता है, और ये जो स्पैरो होती है वो इस तरीके के जो क्रॉप होते हैं, जो ग्रेन्स होते हैं उनको वो खा जाती है। तो उससे इन्होंने ये सोचा कि ये जो स्पैरो है अगर हम इनको डिस्ट्रॉय कर देते हैं तो ये जो ग्रेन्स है उनको वो खाएँगी नहीं और ये जो ग्रेन्स है वो अच्छे से ग्रो होंगे और हमें ज़्यादा मुनाफा मिलेगा, ज़्यादा यील्ड मिलेगी, मिलेगी।
तो इसीलिए ये प्रेसिडेंट ने ये आदेश दिया लोगों को कि आप जहाँ पे इन चिड़ियाओं को देखो वहाँ पे उनको मार दो। तो ये लोगों ने क्या किया कि वो चिड़िया को बैठने नहीं देते थे, वो बहुत आवाज़ करते रहते थे, वो पीछे पड़े रहते थे और जब चिड़िया बेचारी थक जाती थी, नीचे गिर जाती थी, तो उनको वहाँ पे मार देते थे और उनकी मालाएँ बनाते थे, उनको गले में पहनते थे। तो इसमें ये पूरे जो चाइना के जितने भी लोग थे उन्होंने बहुत गंदे तरीके से इन स्पैरो को मार दिया। अब इन्होंने ये भी इनाम रखा था कि जो जितनी ज़्यादा चिड़ियाओं को मार के लाएगा उनको हम उतना ज़्यादा इनाम देंगे। तो बहुत सारे लोगों ने चिड़ियाओं को मारा, दो साल तक मारा, 1958 से 1960 तक इन चिड़ियाओं को इन्होंने मार दिया। तो क्या हुआ बेटा, तो ये जो चिड़िया होती है वो फूड चेन का एक पार्ट होती है। अगर इन चिड़ियाओं को हम मार देते हैं तो यहाँ पे ये जो फूड चेन में से जो एक कंपोनेंट है वो वहाँ से निकल जाता है। तो जो एंटायर इकोसिस्टम है, जो एंटायर इकोसिस्टम का जो बैलेंस था वो बैलेंस बिगड़ गया। तो वो बिगड़ने से क्या होता है, तो ये जो फूड चेन है उसमें ये जो ग्रास होती है, जो क्रॉप होते हैं, उनको ये इंसेक्ट्स कंज्यूम करते हैं उनके फूड के तौर पर। ये जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको ये स्पैरो कंज्यूम करती है। जो स्पैरो है वो ग्रेन्स को भी खाते हैं, पर उनके, उनसे ज़्यादा ये जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको भी ये कंज्यूम करते हैं। ये जो स्पैरो होती है उनको ये जो ईगल होते हैं वो कंज्यूम करते हैं। और जब ईगल की डेथ होती है तो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो ईगल का डिकम्पोजिशन करते हैं और जो न्यूट्रिएंट है वो फिर से सॉइल में आता है, फिर से वो प्लांट के द्वारा एब्जॉर्ब होता है। तो इस तरीके से जो एंटायर इकोसिस्टम है वो बैलेंस में रहता है और ये जो न्यूट्रिएंट है वो इसी तरीके से साइकिल में चलता रहता है और जो इकोसिस्टम है वो बैलेंस में रहता है। पर चाइना ने ये जो स्पैरो थी उनको मार दिया तो ये जो फूड चेन थी वो यहाँ से टूट गई। तो उससे क्या हुआ कि ये जो बैड बग्स थे, ये जो बैड बग्स थे कि ये जो इंसेक्ट्स थे उनकी संख्या ज़्यादा हो गई, क्योंकि उनको खाने वाला कोई बचा ही नहीं। ये जो स्पैरो है उनको तो इन्होंने मार दिया, तो ये जो इंसेक्ट्स हैं उनकी संख्या बढ़ गई। तो ये जो इंसेक्ट्स है, ये बैड बग्स है, उन्होंने ये क्रॉप को डिस्ट्रॉय कर दिया। और ये इतना बड़ा डिस्ट्रक्शन था कि चाइना में ये जो लोग थे उनको खाना नसीब नहीं हुआ, उनको इतना भी क्रॉप नहीं मिला, उतना भी फूड नहीं मिला कि जिनको खा के वो जिंदा रह सके। तो 1960 में ये चिड़ियाओं को मारना शुरू इन्होंने 1958 में किया था और 1960 यानी कि दो साल इन्होंने चिड़ियाओं को मारा और उसके बाद खाना ना मिलने से 25 मिलियन लोग मर गए। तो इस तरीके से ये जो इकोसिस्टम है वो बैलेंस रहती है, ये जो फूड चैन है वो इस तरीके से बैलेंस में रहती है। अगर हम एक भी कंपोनेंट को डिस्टर्ब कर देते हैं तो इससे पूरा इकोसिस्टम का जो बैलेंस है वो बिगड़ जाता है और उसकी वजह से 25 मिलियन चाइनीज लोगों की यहाँ पे डेथ हुई फूड को ना मिलने के रीजन से। फूड क्यों नहीं मिला? क्योंकि इंसेक्ट्स ने उन्हें खा लिया, इंसेक्ट्स ने उन्हें डिस्ट्रॉय कर लिया। ये इंसेक्ट्स इतनी ज़्यादा इसीलिए बढ़ गई कि इन्होंने स्पैरो को मार दिया, बहुत सारी स्पैरो को। तो इस तरीके से ये जो छोटे एनिमल भी होते हैं ना, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमारी इकोसिस्टम के लिए, हमारी इकोसिस्टम के लिए, हमारी फूड चैन के लिए और हमारे ह्यूमन बीइंग जो हम हैं, हमारे एग्जिस्टेंस के लिए। तो चाइना को पता चल गया कि ऐसी बेवकूफ़ी नहीं करनी है और उसके बाद उन्होंने वो सुधर गए। हालांकि अभी भी नहीं सुधरे हैं, पर उन, उनको पता चल गया कि ये बेवकूफ़ी हमें नहीं करनी है। And the ecosystem is made of all the plant, animal, microorganisms, non-living things, जैसे क्लाइमेट है, सॉइल, रिवर जो है, ये सब चीज़ें मिलके इकोसिस्टम बनता है। प्लांट, एनिमल, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है, trees, forest, soil, river, climate, atmosphere, human being, इन सबको मिलके इकोसिस्टम बनती है। तो यहां पे एक क्वेश्चन होता है, I wondered, I wonder if there is any record of this endangered species, कि कौन सी स्पीसीज इंडेंजर्ड है, कि कौन सी स्पीसीज की जो संख्या है वो दिन ब दिन घट रही है, क्या उनका कोई रिकॉर्ड होता है? तो जी हाँ, रिकॉर्ड होता है। उन्हें हम कहते हैं Red Data Book. कि ये जो Red Data Book है उसमें endangered animal की पूरी डिटेल रहती है और ये जो Red Data Book है वो, अ, मेंटेन किया जाता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा और इंडिया में भी जितने भी प्लांट और एनिमल मिलते हैं उनके अब उनके बारे में भी जो डिटेल है वो Red Data Book में होती है। अब हम एक और टर्मिनोलॉजी देखते हैं Migration की। जो Migration है वो क्या होता है? तो birds who cover long distance to reach another land are known as migratory birds. कि ये जो बर्ड्स होते हैं, कि ये जो बर्ड्स होते हैं वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे फ्लाई करके जाते हैं, तो ऐसे जो बर्ड होते हैं उनको हम माइग्रेटरी बर्ड बोलते हैं। अब ये क्वेश्चन होता है कि ये जो बर्ड है वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे इतना सारा डिस्टेंस है उसको कवर करके क्यों जाते हैं? क्योंकि बेटा क्लाइमेट चेंज की वजह से।
कि ये जो बर्ड होते हैं उन वो जहाँ पे रहते हैं वहाँ का जो क्लाइमेट चेंज है, वहाँ का जो क्लाइमेट है, एटमॉस्फेयर है, वो चेंज हो गया है। अब वो उनको रहने लायक नहीं है, वो सूटेबल नहीं है, इसीलिए वो फ्लाई करके माइग्रेट करके कोई ऐसे प्लेस पे आते हैं जहाँ पे वो अच्छे से रह सके और अपने जो अंडे हैं वो वहाँ पे दे सके और वहाँ पे वो सेफ रहे, इसीलिए ये बर्ड जो है वो माइग्रेट होते हैं। तो ऐसे जो बर्ड होते हैं जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाते हैं उनको हम कहते हैं माइग्रेटरी बर्ड्स। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं कि विंटर और स्प्रिंग का जो टाइमिंग होता है उस वक्त गुजरात स्टेट के नल सरोवर जो बर्ड सेंचुरी है वहां पे ये जो फ्लेमिंगो और पिंटेल डक है ये एज अ माइग्रेटरी बर्ड है। तो ये जो बर्ड है वो बहुत सारे किलोमीटर फ्लाई करके ट्रैवल करके यहाँ पे आते हैं एवरी ईयर, ताकि वो यहाँ पे रह सके अच्छे से और वहाँ पे अपने अंडे दे पाए। ये सब जो बर्ड्स होते हैं उनको हम माइग्रेटरी बर्ड्स कहते हैं और ये नल सरोवर एक बर्ड सेंचुरी है जहाँ पे बर्ड को प्रोटेक्शन दिया जाता है। अब हम देखते हैं कि 17 फुल ग्रोन ट्री जो होती है उनको हम कट करते हैं, उनका डिफॉरेस्टेशन करते हैं, तो 17 ट्री में से हमें 1 टन ऑफ पेपर मिलता है। 1 टन से मतलब है 1000 किलोग्राम पेपर हमें मिलता है। जब हम 17 ट्रीज को कट करते हैं तो उससे हमें 1000 किलोग्राम पेपर मिलता है। Recycling ऑफ Paper, कि ये जो पेपर होता है उसको हम 5 टू 7 टाइम्स रिसाइकल कर सकते हैं। और ये रिसाइकल करने से क्या होता है कि जो ट्रीज है उतनी ट्रीज हमें कम कट करनी पड़ेगी, उससे डिफॉरेस्टेशन कम होगा और उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो कम होंगे। अगर हमारे कंट्री में एक बच्चा एक पेपर शीट को अगर सेव करता है तो उससे अप्रॉक्सीमेटली बहुत सारे ट्रीज को एक साल में हम कट होने से बचा सकते हैं। तो हमें जो पेपर है उसको रिसाइकल करना होता है, उसको हम रिसाइकल में भेजते हैं और जितना हो सके उतना हम जो पेपर होता है उनको कम यूज़ करते हैं और जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे ही यूज़ करते हैं, क्योंकि अगर हम पेपर्स को सेव करेंगे तो उससे एनर्जी भी सेव होती है, उससे जो वाटर है वो भी सेव होता है, क्योंकि बेटा जो पेपर है वो वुड में से बनता है, वो ट्रीज में से बनते हैं। तो ये जो प्रोसीजर है उस दौरान बहुत सारा पानी यहाँ पे यूज़ होता है, बहुत सारी एनर्जी यहाँ पे यूज़ होती है। तो ये जो पानी और एनर्जी है उनको हम सेव कर सकते हैं। जो हार्मफुल केमिकल्स जो होते हैं उनका भी यूज़ हम घटा सकते हैं, क्योंकि ये पेपर को बनाने में पानी, एनर्जी और केमिकल्स की मदद लगती है। तो अगर हम कम पेपर का यूज़ करेंगे, अगर उनको ज़्यादा रिसाइकल करेंगे, तो ये जो एनर्जी है, वाटर है और ये जो हार्मफुल केमिकल है उनका यूज़ हम घटा सकते हैं और वाटर को बचा सकते हैं। क्या डिफॉरेस्टेशन का कोई परमानेंट सॉल्यूशन है? तो बेटा ये जो डिफॉरेस्टेशन है वहाँ पे हम ट्रीज़ को कट करते हैं तो उसका एक ही सॉल्यूशन है कि जितने ट्रीज़ हम कट करते हैं उतने ही ट्रीज़ हमें ग्रो करना चाहिए, क्योंकि हमने बेटा ऑलरेडी बहुत सारा डिफॉरेस्टेशन कर लिया है पिछले कुछ सालों में और उनका जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो हम देख रहे हैं। तो अगर हमें फ्यूचर जनरेशन को अच्छी तरीके से एक अच्छी बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ को देना है तो हमें रिफॉरेस्टेशन करना होगा, हमें बहुत ज़्यादा ट्री को ग्रो करना होगा। तो ये जो स्कूल है, कॉलेजेस है और ये जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो प्लांटेशन को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसीलिए देते हैं क्योंकि we peoples are for a limited time but you are the future generation, और हमारी जो फ्यूचर जनरेशन आने वाली है उनको बेटर लाइफ देने के लिए हमें रिफॉरेस्टेशन करना ज़रूरी है और जितना हो सके उतना डिफॉरेस्टेशन कम करना चाहिए। तो ये जो नेचुरल फॉरेस्ट होते हैं उनको प्रिजर्व करके रखना, उसको कंजर्व करके रखना, ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन जो एक्ट है उनका गोल है। So thank you so much बच्चों, हमारे साथ बने रहिए Spirit Science Classes में। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नए चैप्टर के साथ। Thank you so much.